तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते होंगे, पिछले शुक्रवार यानी कि 1 नवंबर को दिवाली के खास मौके पर सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी बॉलीवुड के सिंघम अजय देवगन की फिल्म Singham Again, जिसने दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर एक तगड़ी कमाई करके सभी हेटर्स की बोलती बंद की है और फिलहाल ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट चल रही है। लेकिन दोस्तों Singham Again के सामने एक और सबसे बड़ा चैलेंज आ चुका है। पहले तो भूल भुलैया 3 थी, लेकिन अभी कल दोस्तों 14 नवंबर को सिनेमाघरों में रिलीज होने जा रही है Surya और Boby Deol की फिल्म कंगुवा। और दोस्तों कंगुवा फिल्म को लेकर जिस तरह का क्रेज, जिस तरह की हाइप हमें दिख रही है वो वाकई शानदार है। क्योंकि मैं आपको बताता चलूं कि कंगुवा फिल्म को बहुत बड़े लेवल पर रिलीज किया जा रहा है। शायद आप यकीन नहीं करेंगे, लेकिन इंडिया में और बाहर विदेशों में यानी कि वर्ल्ड वाइड फिल्म को लगभग 10,000 स्क्रीनों पर रिलीज किया जा रहा है। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में हम बात करेंगे कंगुवा फिल्म अभी तक कितनी एडवांस बुकिंग कर चुकी है अपने फर्स्ट डे के लिए। तमिल, तेलुगु, हिंदी, कन्नाडा, मलयालम सभी भाषाओं की बात करेंगे। हिंदी भाषा में फिल्म का कैसा क्रेज है और वहीं दूसरी तरफ कल जब ये फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज होगी तो अपने फर्स्ट डे पर इंडिया के अंदर और पूरे वर्ल्ड के अंदर टोटल कितनी कमाई करती हुई ये फिल्म हमें नजर आएगी। और साथ ही साथ बात करेंगे Singham Again का आज सिनेमाघरों में तेरहवां दिन चल रहा है, तो अपने पहले तेरह दिनों में ये फिल्म इंडिया के अंदर और पूरे वर्ल्ड के अंदर टोटल कितनी कमाई कर रही है। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप अजय देवगन, Surya और Boby Deol को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे Singham Again फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, क्योंकि आज फिल्म की जो मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी है वो शानदार है, क्योंकि आफ्टरनून के जो शोज है वो भी शानदार है। तो Singham Again की हम बात करें, फिल्म की रिलीज से पहले ही बहुत ज्यादा हाइप थी, इसीलिए फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अच्छा परफॉर्म करने में कामयाब रही। ये एक हिंदी लैंग्वेज की बड़ी एक्शन ड्रामा फिल्म थी जो कि रोहित शेट्टी के डायरेक्शन में बनी थी, जिसको प्रोड्यूस किया था रोहित शेट्टी, अजय देवगन और ज्योति देशपांडे ने। फिल्म में हमें अजय देवगन, अक्षय कुमार, रणवीर सिंह, टाइगर श्रॉफ, करीना कपूर, दीपिका पादुकोण, अर्जुन कपूर, जैकी श्रॉफ जैसे बड़े सितारे अहम किरदार में नजर आए थे और फिल्म का बजट लगभग साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए का था। लेकिन दोस्तों Singham Again की अगर मैं बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करूं तो फिल्म का जो फर्स्ट डे कलेक्शन हुआ था इंडिया के अंदर वो 43 करोड़ 70 लाख रुपए का रहा था। वहीं फिल्म ने पूरे वर्ल्ड में लगभग चौंसठ करोड़ 22 लाख रुपए की कमाई की थी। उसके बाद फिल्म का 3 दिनों का वीकेंड रहा था 125 करोड़ रुपए का इंडिया से और पूरे वर्ल्ड से रहा था 188 करोड़ 86 लाख रुपए। उसके बाद Singham Again ने अपने पहले 10 दिनों में 225 करोड़ 30 लाख रुपए इंडिया से नेट कमा लिए थे, तो वहीं फिल्म की जो वर्ल्ड वाइड कमाई थी वो 335 करोड़ 60 लाख रुपए हो गई थी। ग्यारहवां दिन रहा था फिल्म का 5 करोड़ रुपए का और बारहवां दिन भी फिल्म का 5 करोड़ रुपए का रहा था और आज फिल्म का तेरहवां दिन है तो कम से कम 4 करोड़ रुपए ये फिल्म आज भी करेगी। और फिल्म की 13 दिनों की जो टोटल कमाई है वो दो सौ उनतालीस करोड़ रुपए इंडिया से नेट हो जाएगी, तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में तीन सौ अट्ठावन करोड़ रुपए कर रही है। और दोस्तों फिलहाल ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट चल रही है।
लेकिन चलिए दोस्तों बात करते हैं कंगुवा फिल्म की। तो कंगुवा फिल्म की मैं जितनी तारीफें करूं कम है। आ, मतलब फिल्म के जो मेकर्स है काफ़ी दिनों से एक्टिव है। हालांकि ये फिल्म पहले भी रिलीज़ होने वाली थी तकरीबन एक डेढ़ महीना पहले, लेकिन फिल्म की रिलीज डेट को टाल दिया गया था। फाइनली 14 नवंबर यानी कि कल ये फिल्म वर्ल्ड वाइड रिलीज हो रही है। ये एक तमिल लैंग्वेज की ईपिक फंटासी एक्शन फिल्म है जिसको इंडिया के अंदर पांच भाषाओं में रिलीज किया जा रहा है, तमिल, तेलुगु, हिंदी, कन्नाडा और मलयालम भाषा में। शिवा के डायरेक्शन में ये फिल्म बनी है जिसमें हमें Surya, Boby Deol और दिशा पटानी अहम किरदार में नजर आ रहे हैं। फिल्म का बजट 300 करोड़ रुपए से भी ज्यादा का बताया जा रहा है। लेकिन दोस्तों अब यहाँ पे एडवांस बुकिंग की बात आती है, क्योंकि अब फिल्म की एडवांस बुकिंग को सिर्फ कुछ ही घंटे बचे हैं, यानी कि कल ये फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज होनी है। लेकिन अभी तक किस तरह की हाइप है, किस तरह का क्रेज है, फिल्म की एडवांस बुकिंग कैसे चल रही है, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आपसे जो रिपोर्ट आपको जो रिपोर्ट दूंगा वो तमिल, तेलुगु, हिंदी, कन्नाडा, मलयालम सभी भाषाओं की एक ही साथ दूंगा, क्योंकि अगर अलग अलग भाषाओं की हम बात करेंगे, तमिल में कैसी हाइप है, तेलुगु और हिंदी, कन्नाडा, मलयालम, तो बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा। तो इससे अच्छा है कि हम सारे जो मतलब जितने भी वर्जन में और जितनी भाषाओं में फिल्म रिलीज हो रही है सभी की हम एक साथ बात करें। तो आंध्र प्रदेश में फिल्म के पास 10% की ऑक्यूपेंसी है। तमिल, तेलुगु, हिंदी, कन्नाडा, मलयालम सभी भाषाओं में फिल्म के पास लगभग 944 शोज है अभी तक। अभी देखो फिल्म को रिलीज होने में कुछ घंटे बाकी है, ये मैं एडवांस बुकिंग की बात कर रहा हूं, ठीक है। फिल्म के पास आंध्र प्रदेश में 944 शोज है, जिसमें से 21 शोज ऐसे हैं जो पूरी तरह से हाउसफुल हो चुके हैं और 49 शोज ऐसे हैं जो फास्ट फिलिंग है। आसाम के अंदर अभी 1% की ऑक्यूपेंसी है, फिल्म के पास सिर्फ 25 शोज है। इसके अलावा बिहार में 1% की ऑक्यूपेंसी है, फिल्म के पास 56 शोज है। छत्तीसगढ़ की अगर हम बात करें तो यहाँ पे 1% की ऑक्यूपेंसी है, फिल्म के पास 144 शोज है। इसके अलावा गोवा में 1% की ऑक्यूपेंसी है, 24 शोज है। गुजरात की अगर हम बात करें तो यहाँ पे 0% की ऑक्यूपेंसी है, फिल्म के पास छह सौ अड़सठ शोज है। हरियाणा में 0% की ऑक्यूपेंसी है, फिल्म के पास 53 शोज है। झारखंड में 2% की ऑक्यूपेंसी है, 45 शोज है। कर्नाटका में 5% की ऑक्यूपेंसी है, नौ सौ सड़सठ शोज है। केरला की अगर बात करें तो दोस्तों केरला में ये फिल्म फाड़ने वाली है और कम से कम 50 से 60 करोड़ रुपए ये फिल्म केरला से ही कमाने वाली है। और ये मैं फर्स्ट डे की बात नहीं कर रहा हूं, ये लाइफ टाइम की बात कर रहा हूं, क्योंकि केरला में फिल्म के लिए बहुत ज्यादा क्रेज हमें देखने को मिल रहा है। फिल्म के पास 1528 शोज है और 1528 शोज में कल फर्स्ट डे के लिए 43 शोज पूरी तरह से हाउसफुल हो चुके हैं और 41 ऐसे हैं जो फास्ट फिलिंग है। मध्य प्रदेश में 1% की ऑक्यूपेंसी है, एक सौ तिरसठ शोज है। महाराष्ट्र की अगर बात करें तो यहाँ पे 1% की ऑक्यूपेंसी है, सात सौ बयासी शोज है। ओडिशा में 1% की ऑक्यूपेंसी 110 शोज है। पंजाब में 1% की ऑक्यूपेंसी 148 शोज है। राजस्थान में 3% की ऑक्यूपेंसी एक सौ सतासी शोज है। और भैया तमिलनाडु में, क्योंकि तमिल के सुपरस्टार है Surya, तो अब यहाँ पे तमिल की बात आती है तो तमिल में 28% से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी अपने फर्स्ट डे के लिए, यानी कि फिल्म का जो क्रेज है वो भरपूर है तमिल लैंग्वेज में। तमिल लैंग्वेज में फिल्म बहुत अच्छा करेगी। 28% से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी हो चुकी है फिल्म के पास। 1170 शोज है और 1170 शोज में 260 शोज ऐसे हैं जो पूरी तरह से हाउसफुल है और 136 ऐसे हैं जो फास्ट फिलिंग है। तेलंगाना में 15% से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी, क्योंकि तेलंगाना में भी फिल्म को अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा मिलेगा। फिल्म के पास 390 शोज है, जिसमें से 43 शोज ऐसे हैं जो हाउसफुल है और 17 शोज ऐसे हैं जो फास्ट फिलिंग है। उत्तर प्रदेश के अंदर 2% की ऑक्यूपेंसी है, 169 शोज है। उत्तराखंड में 0% की ऑक्यूपेंसी है, 78 शोज है। वेस्ट बंगाल में 1% की ऑक्यूपेंसी है, 168 शोज है। अंडमान में 24% की ऑक्यूपेंसी है, 9 शोज है। और दिल्ली की अगर हम बात करें तो यहाँ पे भैया 2% की ऑक्यूपेंसी है। फिल्म के पास 507 शोज है सभी भाषाओं में, तमिल, तेलुगु, हिंदी, कन्नाडा, मलयालम भाषा में। अब यहाँ पे Tamil 2D, Tamil 3D, Hindi 3D, Telugu 2D, Hindi 2D, Kannada और मलयालम 2D, 3D। अगर मैं सभी वर्जन और सभी भाषाओं की बात करूं तो दोस्तों अभी कंगुवा फिल्म ने अपने फर्स्ट डे के लिए जो एडवांस बुकिंग की है भाई वो कर ली है साढ़े नौ करोड़ रुपए की। साढ़े नौ करोड़ रुपए की ये फिल्म एडवांस बुकिंग कर चुकी है। और मुझे लगता है कि जब तक ये फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज होगी तो कम से कम 16 से 17 करोड़ रुपए की ये फिल्म एडवांस बुकिंग अपने फर्स्ट डे के लिए करती हुई नजर आएगी। तो दोस्तों अब यहाँ पे हम बात करें फिल्म कंगुवा का जो फर्स्ट डे कलेक्शन है इंडिया के अंदर सभी भाषाओं में वो कितना रहेगा, तो कम से कम 35 से 40 करोड़ रुपए की ओपनिंग कल ये फिल्म लेने वाली है मेरी नज़र में। और तमिल भाषा से तो ये फिल्म बहुत अच्छा करेगी। लेकिन अगर बात करें हिंदी भाषा की तो हिंदी भाषा में फिल्म कितना करेगी, तो हिंदी भाषा में जहां तक मेरा मानना है कम से कम 3 से 3.5 करोड़ रुपए कल हिंदी भाषा में भी जरूर करेगी। जी हाँ दोस्तों, 3 से 3.5 या 4 करोड़ तक भी जा सकती है हिंदी भाषा में, क्योंकि हिंदी भाषा में भी फिल्म का काफी अच्छा क्रेज हमें दिख रहा है। और 4 करोड़ रुपए की अगर साढ़े तीन चार करोड़ रुपए की अगर हिंदी भाषा में फिल्म ओपनिंग ले रही है तो मैं समझूंगा कि एक अच्छी ओपनिंग है हिंदी भाषा में। लेकिन अगर ऑल इंडिया टोटल ओपनिंग की मैं बात करूं तो कम से कम 35 से 40 करोड़ रुपए अपने फर्स्ट डे पर यह फिल्म करेगी। इसके अलावा वर्ल्ड वाइड की अगर हम बात करें तो दोस्तों ओवरसीज से भी कम से कम 10 करोड़ रुपए से ज्यादा की एडवांस बुकिंग हो चुकी है। तो जितना इंडिया से ये फिल्म करेगी उतना ही ओवरसीज से भी करेगी। यानी कि आप मान के चलिए अगर 35 से 40 करोड़ रुपए की ये फिल्म अगर इंडिया के अंदर ओपनिंग लेगी तो कम से कम मान के चलिए 20 से 25 करोड़ रुपए का जो कलेक्शन है वो ओवरसीज से भी आने वाला है। तो कुल मिला के फिल्म की जो वर्ल्ड वाइड ओपनिंग है वो 80 से 85 करोड़ रुपए की रहेगी। और दोस्तों 300 करोड़ रुपए से ज्यादा का बजट है फिल्म का। मैं समझता हूं कि अगर 80 करोड़ रुपए से ज्यादा की ओपनिंग ले रही है वर्ल्ड वाइड में फिल्म कंगुवा तो मुझे लगता है कि एक अच्छे नंबर है, क्योंकि अगर उसके बाद फिल्म को कल अच्छे रिव्यू मिलते हैं, लोग फिल्म को पसंद करते हैं, तो मुझे लगता है कि कंगुवा फिल्म के आगे अभी कोई फिल्म नहीं है। तो कंगुवा फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बहुत बड़ा कमाल और बहुत बड़ा धमाल मचाने वाली है। लेकिन दोस्तों फिर भी आपको क्या लगता है, आपकी क्या उम्मीदें हैं, कमेंट में जरूर बताइएगा।